नमस्कार, मैं प्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का समर्थन कर रहे शिवसेना के बागी विधायक बारहवें दिन शनिवार शाम गोवा से मुंबई लौट आए। राज्य विधानसभा का दो दिवसीय विशेष सत्र रविवार से शुरू होगा। इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव में भाजपा के राहुल नार्वेकर ने जीत हासिल की। उन्हें कुल एक वोट मिले। इसके बाद कल नई सरकार का शक्ति परीक्षण भी होगा। स्पीकर के चुनाव के बाद ये राह काफी आसान दिख रही है। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की पत्नी बुशरा बीवी का नया कथित ऑडियो क्लिप सामने आया है। इसमें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया प्रमुख डॉक्टर अरसलान खालिद को निर्देश दे रही है कि वो पीटीआई का विरोध करने वाले लोगों को देशद्रोही बताए। रिपोर्ट के अनुसार बुशरा बीबी को डॉक्टर खालिद को यह कहते हुए सुना जा सकता है कि इमरान खान ने उन्हें सोशल मीडिया पर देशद्रोही हैशटैग चलाने के लिए कहा है। महाराष्ट्र विधानसभा के विशेष सत्र शुरू होने के साथ ही एकनाथ शिंदे और उद्धव ठाकरे गुट के बीच तकरार देखने को मिल रही है। शिंदे के नेतृत्व वाले शिवसेना के धड़े ने यहां पर विधान भवन में विधायक दल के कार्यालय को सील कर दिया। शिवसेना विधायक दल के कार्यालय में के बाहर मराठी में एक नोटिस चिपका हुआ है, जिसमें लिखा है, ये कार्यालय शिवसेना विधायक दल के कार्यालय के निर्देश के अनुसार बंद है। भारतीय क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा ने कहा कि वो मई के महीने में हुए इंडियन प्रीमियर लीग विवाद से आगे बढ़ गए हैं। पहली बार चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी करते हुए एक खिलाड़ी और एक कप्तान के रूप में बार बार खराब प्रदर्शन के बाद जडेजा के लिए पूरा सीजन खेलना कठिन था। ऐसे में कप्तानी की कमान फिर से एम एस धोनी को वापस देने के लिए उन्हें मजबूर होना पड़ा। हालांकि उनका कहना है कि जो हुआ वो हुआ। पाकिस्तान में लोग भारत की एक गाड़ी के जबरदस्त फैन हो गए हैं। वहां लोग इस गाड़ी की जमकर तारीफ कर रहे हैं। दरअसल महिंद्रा एंड महिंद्रा ने हाल ही में अपनी नई जनरेशन स्कॉर्पियो एन को लॉन्च किया है और इसी खूबसूरत एसयूवी को पाकिस्तान में बेहद पसंद किया जा रहा है। महिंद्रा ने नई जनरेशन स्कॉर्पियो को लेटेस्ट अपडेट के साथ बाजार में उतारा है, जिसके बाद ये बहुत मॉडर्न गाड़ी बन गई है। राष्ट्रपति चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सहयोगी और मित्र दलों के समर्थन की आवश्यकता पड़ी। हालांकि भगवा पार्टी के पास उपराष्ट्रपति चुनाव में अपने उम्मीदवार को जिताने के लिए पर्याप्त वोट है। ऐसा इसलिए संभव हो पाया है क्योंकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में मनोनीत सांसदों सहित केवल लोकसभा और राज्यसभा के सांसद ही मतदान कर सकते हैं। इस चुनाव में लोकसभा के पाँच और राज्यसभा में दो सौ बत्तीस सांसद वोट करते हैं। हैदराबाद में आज भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी का दूसरा दिन है। शनिवार को भगवा पार्टी ने अपने राष्ट्रवाद के मुद्दे को शीर्ष स्थान दिया है। पार्टी ने तय किया है कि लोगों को एकजुट करने के लिए देश भर के 20 करोड़ से अधिक घरों में राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए घर घर तिरंगा अभियान शुरू किया जाएगा। दुनिया भर में पिछले कुछ सालों से हार्ट अटैक के कई ऐसे मामले देखने को मिले हैं जिससे मेडिकल साइंस के जानकार भी हैरत में हैं। कई नौजवान और स्वस्थ लोग भी हार्ट अटैक के ऐसे शिकार हुए कि लोगों को इसकी उम्मीद नहीं थी। इसी कड़ी में अमेरिका स्थित अमेरिकन हार्ट एसोसिएट ने एक रिपोर्ट में कहा है कि कम नींद या फिर इसकी कमी से और अधिकतर आधिकारिक तौर पर हृदय और उससे जुड़े लोगों के लिए एक जोखिम कारक है। शोध में पता चला है कि जो लोग रात में छह घंटे से कम सोते हैं उनमें मोटापा, उच्च रक्तचाप, टाइप टू मधुमेह और खराब मानसिक और संज्ञानात्मक स्वास्थ्य का खतरा बढ़ जाता है।
तीन जुलाई को जारी हुए सरकारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में 16,103 नए कोरोना के मामले सामने आए हैं। देश में इस समय सक्रिय केस लोड यानी कि कुल एक्टिव मामले एक लाख ग्यारह हजार सात सौ ग्यारह है। सक्रिय मामलों की दर शून्य दशमलव दो छह प्रतिशत है, जबकि रिकवरी रेट फिलहाल अंठानवे दशमलव पांच चार फीसदी है। इसके अलावा पिछले चौबीस घंटे में तेरह हजार नौ सौ उनतीस लोग ठीक भी हुए। इसके साथ ही कुल ठीक होने वालों का आंकड़ा चार करोड़ अट्ठाईस लाख पैंसठ हजार पांच सौ उन्नीस पर पहुंच गया है। राष्ट्रपति चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सहयोगी और मित्र दलों के समर्थन की आवश्यकता पड़ी है। हालांकि भगवा पार्टी के पास उपराष्ट्रपति चुनाव में अपने उम्मीदवार को जिताने के लिए पर्याप्त वोट है। हाल ही में हत्या के शिकार हुए उदयपुर के टेलर कन्हैयालाल और पंजाब के गायक सिद्धू मूसेवाला को भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में शनिवार को पारित एक शोक संदेश में श्रद्धांजलि दी गई। जानकारी के मुताबिक बैठक से पहले दिन एक संदेश में इन दोनों का जिक्र किया गया। इसके साथ ही शोक संदेश में कई अन्य नामों का भी जिक्र किया गया, जिनमें हाल ही में भूस्खलन में मारे गए सैनिकों का भी उल्लेख किया गया है। 2015 यूपीएससी बैच के दूसरे टॉपर और आईएएस टीना दाबी के पति रह चुके अख्तर आमिर खान दूसरी शादी करने जा रहे हैं। खान ने अपनी होने वाली पत्नी डॉक्टर मेहरीन काजी के साथ अंगूठियां शेयर कर ली है। उन्होंने हैशटैग एंगेजमेंट के साथ सोशल मीडिया पर एक तस्वीर भी पोस्ट किया है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और chief justice of India N V Ramana ने राजनीतिक दलों को दो टूक जवाब देते हुए कहा कि न्यायपालिका सिर्फ और सिर्फ संविधान के प्रति जवाबदेह है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक दलों के को लगता है कि न्यायपालिका को उनके कार्यों का समर्थन करना चाहिए, लेकिन उन्हें समझना चाहिए कि न्यायपालिका संविधान के प्रति जवाबदेह है। बिहार के मोतिहारी में ट्रेन में आग लगी और रक्सौल नरकटियागंज रेलखंड पर भेलवा स्टेशन के पास एक डेमो ट्रेन के इंजन में अचानक आग लग गई, जिस वजह से ट्रेन में बैठे यात्रियों के बीच अफरा तफरी का माहौल मच गया। ट्रेन रक्सौल जंक्शन से नरकटियागंज जा रही थी। घटना सुबह साढ़े पांच बजे की बताई जा रही है। गुजरात के कच्छ इलाके में मानव आबादी से अधिक मवेशी है। कच्छ जिले में 20 लाख मवेशी है। ढेलेदार त्वचा रोग के रूप में जानी जाने वाली बीमारी हाल ही में मांडवी, अबादास और लखपत के तालुक में गायों में फैल गई है। किसानों का कहना है कि इस बीमारी से ग्रसित जानवरों के शरीर में घाव और बुखार भी होते हैं और इसके परिणाम स्वरूप 400 से 500 गायों की मौत हो गई है। मध्य प्रदेश के निकाय चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारने के बाद एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी प्रचार के लिए खंडवा पहुंचे, जहां पर उन्होंने भाजपा सरकार और पीएम मोदी पर तंज कसा। ओवैसी ने कहा कि अगर भारत में युवा बेरोजगार है, महंगाई आसमान छू रही है, डीजल और पेट्रोल महंगा है, तो इसका जिम्मेदार यकीनन औरंगजेब है, मोदी नहीं है। राष्ट्रपति पद के चुनाव में अन्नाद्रमुक और अन्य सहयोगी दल एनडीए के प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करेंगे। मुर्मू ने शनिवार को अन्नाद्रमुक नेताओं के पलानीस्वामी और ओ पनीरसेल्वम, तमिल मनीला कांग्रेस के अध्यक्ष जे के वासन और पट्टाली मक्कल कोची के अध्यक्ष डॉक्टर अंबुमणि रामदास से मुलाकात की। सभी ने उनके प्रति समर्थन व्यक्त किया है। मुर्मू के साथ मुलाकात में पनीरसेल्वम ने कहा है कि आपकी जीत करीब करीब पक्की है। पलानीस्वामी शॉल और गुलदस्ता के साथ मुर्मू का अभिवादन करने वाले पहले नेता थे। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह भारत के अगले उपराष्ट्रपति बनने की दौड़ में है। सूत्रों के मुताबिक एनडीए द्वारा पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री को उपराष्ट्रपति पद के लिए अपने उम्मीदवार के रूप में नामित करने की संभावना है। भाजपा के एक अंदरूनी सूत्र ने बताया है कि कई नामों की चर्चा चल रही है, जिसमें प्रमुख अमरिंदर सिंह, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी है।
पुलिस कमिश्नरेट की एक टीम ने बिहार के सिवान से तीन संदिग्धों को दबोचा है। पुलिस के मुताबिक इन तीनों में ने ही फिरदौस के इशारे पर राजधानी में कैंट में नीलमथा में 25 जून को बिहार के मोस्ट वांटेड अपराधी गोरखा ठाकुर और वीरेंद्र की हत्या की थी। पुलिस सूत्रों के मुताबिक फिरदौस तक की टीम पहुँच चुकी है, साथ ही उसे भी लखनऊ लाया जाएगा। कांग्रेस ने राहुल गांधी से जुड़े एक वीडियो को भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं द्वारा सोशल मीडिया पर साझा किए जाने के बाद शनिवार को कहा कि ये वीडियो फर्जी खबर के रूप में फैलाई गई है। अगर भाजपा और उसके नेताओं ने इसके लिए माफी नहीं मांगी तो उचित कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पार्टी महासचिव जयराम रमेश ने भाजपा अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा को पत्र लिखकर कहा कि वो झूठ फैलाने के लिए अपने नेताओं की तरफ से माफी मांगे। महाराष्ट्र विधानसभा में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को बड़ी जीत मिली है। स्पीकर चुनाव में भाजपा गठबंधन में उम्मीदवार राहुल नार्वेकर जीत गए हैं। राहुल नार्वेकर के पक्ष में एक वोट मिले थे, जबकि विधानसभा स्पीकर के चुनाव में जीत के लिए 145 वोट चाहिए थे, यानी कि नार्वेकर को जीत के लिए जरूर 145 वोट से 19 वोट ज्यादा मिले। वहीं विपक्षी उम्मीदवार साल्वे के पक्ष में मात्र 107 वोट आए। बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद बिहार की जिस दिव्यांग बच्ची चौमुखी कुमारी के इलाज के लिए आगे आए थे, सूरत में उसका सफल सर्जरी हो गया है। वो सुखी जीवन जी सकेगी। सर्जरी के बाद शुक्रवार को चौमुखी कुमारी अपने गांव हेमदा गांव पहुंची थी। गांव पहुंचने पर बच्ची को देखने वालों की भीड़ उमड़ पड़ी। वहीं शनिवार को अभिनेता सोनू सूद ने एक पत्रकार के ट्वीट पर दिन की सबसे खूबसूरत तस्वीर लिखकर रीट्वीट किया था। छिंदवाड़ा नगर निगम चुनाव में अब हनुमान जी की भी एंट्री हो गई है। कांग्रेस के सोशल मीडिया विभाग ने एक पोस्टर जारी किया है। पोस्टर में कमलनाथ द्वारा बनवाए गए प्रदेश की सबसे ऊंची मानी जाने वाली हनुमान जी की प्रतिमा को भी दिखाया गया है। इसके साथ ही पोस्टर में हनुमान चालीसा की चौपाई भी लिखी हुई है। इसके नीचे कमलनाथ के सांसद पुत्र नकुलनाथ की तस्वीर भी है। पैगंबर पर विवादित टिप्पणी करने वाली नुपुर शर्मा की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। कोलकाता पुलिस ने निलंबित भाजपा के निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया है। इससे पहले उन्हें एमहर्स्ट और नारकेलडांगा पुलिस थाने में पेश होने के लिए कहा गया था। कोलकाता के एमहर्स्ट पुलिस स्टेशन में नुपुर के खिलाफ पैगंबर साहब पर विवादित टिप्पणी को लेकर शिकायत दर्ज कराई गई थी। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने शनिवार को कहा कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम ने कोविड 19 महामारी के दौरान लाखों भारतीयों को बचाने में रक्षक की भूमिका निभाई है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार द्वारा लागू की गई इस योजना द्वारा देश के असहाय लोगों को दी गई राहत और सुरक्षा को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। बिहार के अट्ठाईस जिलों में करीब नौ सौ इक्यासी किलोमीटर लंबाई में ग्रामीण सड़क का निर्माण होना है अभी और इसकी प्रशासनिक मंजूरी मिल चुकी है। बरसात के तुरंत बाद निर्माण कार्य शुरू होगा। करीब 828 करोड़ रुपए लागत से इनका निर्माण 2024 तक पूरा करना है और ग्रामीण कार्य विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। पटना में एक मुस्लिम परिवार ने करीब 25 वर्षों से परिवार के सदस्य की तरह रह रहे हिंदू शख्स की मौत पर हिंदू रीति रिवाज से अंतिम संस्कार किया। समनपुरा इलाके में रहने वाले मुस्लिम परिवार ने अर्थी सजाकर पटना के गंगा घाट पर अंतिम संस्कार कर मिसाल पेश की है। संसद का 18 जुलाई से शुरू होने वाला मानसून सत्र सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के लिए काफी महत्वपूर्ण रहेगा, जिस दौरान राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव होंगे। सरकार महत्वपूर्ण विधेयकों को पारित कराना चाहती है। वहीं विपक्ष अग्निपथ योजना, बेरोजगारी और महंगाई जांच एजेंसियों के कथित दुरुपयोग जैसे मुद्दे पर सरकार को घेरने की तैयारी कर रहा है। मणिपुर के नोनी जिले में एक रेलवे निर्माण स्थल पर हुए भूस्खलन में मरने वाले लोगों की संख्या शनिवार को बढ़कर उनतीस हो गई है। शनिवार को मलबे से आठ और शव निकाले गए। अधिकारियों ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि टुपुल यार्ड रेलवे निर्माण शिविर में बुधवार रात हुई भूस्खलन की घटना में अड़तीस लोग अभी लापता है। अधिकारियों ने बताया है कि खराब मौसम के कारण बचाव अभियान प्रभावित हुआ है।
प्रवर्तन निदेशालय ने बैंक ऋण धोखाधड़ी से जुड़े एक मामले में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत हैदराबाद की एक सड़क निर्माण कंपनी की छियानवे करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति कुर्क की है। उर्फी जावेद अपने सुसाइड को लेकर हेडलाइंस में छाई हुई हैं और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो उर्फी के मरने से खुश भी हैं। इस पर अभिनेत्री ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। जैसे ही तस्वीरें सामने आई, अभिनेत्री ने इसका स्क्रीनशॉट अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेयर करते हुए अपनी नाराजगी जाहिर की और लिखा कि इस दुनिया में क्या हो रहा है, मुझे जान से मारने की धमकियां मिली और अब ये कॉमेंट में यूजर कहता है कि वो मेरे हथियारे के साथ खड़ा है, अजीब बात है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है रघुनाथ प्रसाद, कुश कुमार यादव, सुमन सौरभ, नीरज कुमार, चंदन टिड्डू, पवन कुमार, नुन्नू कुमार, राहुल कुमार, आलोक सिंह। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बॉलीवुड में आपका सबसे पसंदीदा अभिनेता कौन सा है? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।